यह जो आप पौधा देख रहे हैं, यह एलोवेरा का पौधा है, जिसे घृत कुमारी का पौधा भी कहते हैं। और यह आप घर के बगीचे में यह पौधा होना ज़रूरी है, क्योंकि इस पौधे का इस्तेमाल आयुर्वेदिक दवाइयों में किया जाता है। जैसे कि हम फेस वॉश में भी इस्तेमाल करते हैं, तो हम इसे चेहरे पे भी लगा सकते हैं। अगर यहाँ घर पर पौधा रहा तो हम पत्तियाँ काट के इसकी पत्तियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में हम बालों में भी लगाते और इसका जूस भी पिया जाता है इनकी पत्तियों का। तो इस तरीके से यह पौधा आप घर पर फ्री में किस तरीके से बड़ा कर सकते हैं, यह हम देखने वाले हैं।
इस पौधे को।
बहुत ही कम पानी लगता है, तो इसके लिए यह कम पानी वाला पौधा है, तो आपको पानी और मेंटेनेंस भी इस पौधे के लिए कम लगेंगी। तो देखिए, यहाँ हमने पुराने पौधे हैं हमारे पास, जो दो से तीन पौधे तैयार हो गए, और इनमें आप जो छोटे-छोटे नए पौधे देख रहे हैं, तो यहाँ हमें अलग करना है, जिसे इंग्लिश में पप्स भी बोला जाता है। यह पेरेंट जो मूल पौधा रहता है उसके पास में जड़ों में यह तैयार होता है और यहाँ इजी वे है मल्टीप्लिकेशन का। आप आपके आस पड़ोस में कहीं पर भी यहाँ अगर जिनके यहाँ भी एलोवेरा का पौधा होगा तो वहाँ पर यहाँ छोटे-छोटे नए पौधे तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ आप निकाल लीजिए, आसानी से निकल जाते हैं और इन्हें आप नए कुंडियों में लगा सकते हैं। फिर इसको खाद देने की ज़रूरत नहीं है ज़्यादा। जब आप रेती युक्त ज़मीन का ज़्यादा इस्तेमाल करना है, जैसे कि इसे आप जब भी कुंडी में लगाएंगे तो आपको 50% रेती लेनी है, 35% मिट्टी लेनी है जो कि नॉर्मल सॉइल है, और 15% आप गोबर का खाद या वर्मी कंपोस्ट आप डाल सकते हैं। आप चाहे तो गमलों में लगाइए या तो नॉर्मल मिट्टी में भी ज़मीन में लगा सकते हैं इस पौधे को। और इसमें बीमारियां तो बहुत ही न के बराबर ही है, तो इसकी जड़ें ख़राब हो जाती है। आपको इस वीडियो की कड़ी में मैं पत्ते दिखाऊंगा। जो फंगल डिसीज़ होता है तो कई बार इसमें अगर आप पानी ज़्यादा देंगे तो यहाँ पौधा ख़राब हो जाता है। साथ में उनाले के मौसम में ज़्यादा तेज़ धूप रही, 40 डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा, तो उसमें इसकी पत्तियाँ पीली पड़ जाती है, तो इसे छाँव में रखना चाहिए। और यहाँ सकुलेंट प्लांट है क्योंकि यहाँ अपने आप में पानी होल्ड करता है, इसकी पत्तियों में पानी रहता है। तो इसके लिए इसके पौधे को आपको पानी कम देना है और इसके पौधे को हर साल आपको नए कुंडी में ट्रांसफ़र करते रहना पड़ता है। या तो उसी कुंडी में आप बड़े वाले पौधे को आप निकाल लीजिए और छोटे वाले पौधे आप फिर से लगाइए, क्योंकि इसका पौधे से जैसे भी आप पत्ते कट करते जाएंगे, पत्ते तोड़ने के बाद में यह पौधा टेढ़ा हो जाता है और यहाँ गिरने की कगार पे आता है। आपको मैं इस वीडियो की कड़ी में दिखाने वाला हूँ। हमारे पास पुराना वाला पौधा था। आप हो सके ना तो बड़े वाले जो गमले रहते रेक्टेंगुलर शेप के, उनमें आप लगाइए, बहुत ही अच्छा रहेगा फैलने के लिए पौधे को। इस तरीके की कुंडी में भी लगा सकते हैं, पर इनमें पौधे को साइड में बड़ा होने के लिए ज़्यादा जगह नहीं रहती। अगर आपके पास में चिकनी मिट्टी है तो उसमें आप रेती का प्रमाण ज़्यादा करिए और फिर इस पौधे को लगा सकते हैं, क्योंकि इसमें से पानी अगर ज़मीन में ज़्यादा रहेगा तो जड़ें सड़ जाती है, इसके लिए पानी बराबर निकलना चाहिए। तो यहाँ छोटे वाले जो पौधे रहते, जो पप्स निकलते मूल पौधे के बाद में, तो यहाँ आपको तोड़ के आप अलग-अलग करिए और नया पौधा आपका तैयार हो जाता है। तो यहाँ देखिए, जो आपको बोल रहा था कि पौधा अगर ज़्यादा पुराना हो जाता है तो इस तरीके से झुक जाता है। और यहाँ जो आप दाने-दाने देख रहे, यहाँ ब्लैक ब्लैक स्पॉट, तो यहाँ फंगस डिसीज़ की वजह से हो गया है, इसकी जड़ों में कुछ प्रॉब्लम होंगी। तो यहाँ जड़ों में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, अगर ज़्यादा पानी दे रहे होंगे, करकीले होता है। और इसको ट्रीट करने का तरीका एक ही है कि आप जो फंजीसाइड मिलते, कोई भी कंपनी का फंजीसाइड आप कृषि दुकान से लाएंगे तो उसका घोल बना के आप जड़ों में डाल सकते हैं। या तो इस पौधे को आप जो पत्तियां खराब हो गई है उन्हें आप तोड़ लीजिए। यहाँ दो तरीके, अगर आप पत्ते तोड़ के फेंक देते हैं तो भी, या तो आप फंजीसाइड का घोल भी डाल सकते हैं ताकि जड़ों में अगर फंगस होंगी तो वहाँ मर जाएंगी। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है।